हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में चलिए एक STRATEGY बनाते हैं कि आने वाले सीटेट में हम कैसे ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सकते हैं, कैसे अच्छा से अच्छा रैंक हम पा सकते हैं। क्योंकि इस बार का जो सीटेट होने वाला है ना वो बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टफ होने वाला है, क्योंकि पहली बार फर्स्ट ईयर फर्स्ट सेमेस्टर को भी एलिजिबल माना गया है इस बार के सीटेट देने के लिए। तो काफ़ी नंबर्स ऑफ एप्लीकेंट बहुत ज़्यादा होने वाले हैं, लेवल ऑफ क्वेश्चन टफ होने वाला है और इस बात से भी आप इनकार नहीं कर सकते कि हो सकता है कट ऑफ काफ़ी हाई जाए। तो एक STRATEGY की तरह चलो काम करते हैं और एक साथ मिलकर पढ़ाई करते हैं और सीटेट को क्रैक करने की कोशिश करते हैं। तो हम करने क्या वाले हैं, मेरी ख्वाहिश है कि चलो हम पिछले साल के सारे क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर लेते हैं, पूरे क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है, ताकि बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगा हमारे सीटेट में। क्योंकि कई बार ऐसे होता है कि जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पिछले साल के क्वेश्चन पेपर से मिलते जुलते हैं और बहुत बार तो सेम क्वेश्चन रिपीट कर दिया जाता है। तो चलिए हम एक नई सीरीज शुरू करेंगे जिसमें हम सीटेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे कि एक वीडियो में सीडीपी के 30 प्रश्न जो 2021 में पूछे गए हैं उसको हम हल कर लेंगे, ठीक है। अगले वीडियो में सीडीपी के 30 प्रश्न जो 2020 में पूछे गए हैं। इसी प्रकार से पिछले 10 सालों के सीडीपी के क्वेश्चन अगर हम देखेंगे तो 10 वीडियो में 10 साल के 30-30 प्रश्न हम देख लेंगे, यानी कि टोटल 300 प्रश्न हम देख लेंगे। तो 10 दिन में हमारे सीडीपी के 300 क्वेश्चन हमारे प्रिपेयर हो जाएंगे, वो भी वो क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो काफ़ी अच्छा हमारी प्रिपरेशन हो जाएगी। ठीक उसी प्रकार से जब सीडीपी कंप्लीट होगा तो हम कोई और सब्जेक्ट ले लेंगे, जैसे कि जीके ले सकते हैं या फिर मैथ ले सकते हैं, साइंस ले सकते हैं या फिर पर्यावरण इन्वायरमेंट ले सकते हैं। तो इस प्रकार से अगर हम इन्वायरमेंट की बात करें तो पिछले 10 सालों के क्वेश्चन पेपर हम जैसे 2020 में 30 प्रश्न जो आए थे, तो इस प्रकार से हम तैयारी करेंगे। तो दोस्तों चले इस सीरीज को हम बहुत मेहनत से और सीरियसली करते हैं, क्योंकि यार मतलब ऐसे डिस्कस करेंगे ना तो ज़्यादा सही रहेगा और एक बार क्वेश्चंस को देखेंगे ना तो ज़्यादा सही रहेगा। और जो भी बच्चे फर्स्ट ईयर में हैं, फर्स्ट ईयर में बच्चों को एक्चुअली होता है क्या कि वो टेंशन में होंगे कि क्योंकि वो पहली बार सीटेट देने जा रहे हैं, राइट। तो देखिए आपको सबसे पहले सब्जेक्ट समझना बहुत ज़रूरी है और यह सीरीज़ आपको इस मामले में भी हेल्प करेगी कि आप जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो ये समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन कैसे पूछे गए हैं और कैसे ट्रिकी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। वो क्वेश्चन ऐसा रहेगा कि ना किसी किताब के थ्योरी से मिलेगा ना किसी सिलेबस से, आपको अपने दिमाग से उसका जवाब देना है। तो बड़ा मज़ा आएगा इस सीरीज़ को सॉल्व करने में। तो हम इस तरह से इस सीरीज को शुरू करते हैं। दोस्तों मैंने एक वीडियो प्रिपेयर करी है, ठीक है, इस वीडियो के बाद मैं उस वीडियो को अपलोड करूंगा जिसमें मैंने 2020 के सीटेट के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस किया है, तीसों प्रश्न को, ठीक है, आप उसको जरूर देखिएगा। बाकी आप बताइए कि क्या आपने कोई कोचिंग ज्वाइन किया है? अगर हाँ तो प्लीज़ आप उस कोचिंग का भी नाम बता सकते हैं, या फिर आप कौन सा कोचिंग दूसरे बच्चों को रिकमेंड करेंगे।
अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं पर्सनली किसी कोचिंग को नहीं रिकमेंड कर सकता कि आप ये कोचिंग ज्वाइन कर लीजिए। मतलब मेरा STRATEGY क्या है, मैं अगर किसी बच्चे को सजेस्ट करूंगा तो मैं ये कहूंगा कि आप कोई भी एक कोचिंग, कोई भी एक कोचिंग अगर आपके पास समय है, पैसा है, आप कर सकते हैं, तो कोई भी एक कोचिंग ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपका एक सीक्वेंस बना रहे। उसके अलावा आप जो लास्ट के 10 ईयर क्वेश्चन पेपर है ना उसको सॉल्व करिए, और जो उससे रिलेटेड थ्योरी है जैसे कि थॉर्नडाइक की थ्योरी, पावलोव की थ्योरी, कोहलबर्ग की थ्योरी, वो स्वयं से पढ़िए। सबसे बेस्ट तो ये रहेगा कि आप स्वयं से पढ़िए। तो दोस्तों कोचिंग ज्वाइन करने से पहले या फिर अगर आपने कर भी लिया है तो इस सीरीज़ को देखना बहुत ज़रूरी हो जाएगा, क्योंकि देखते हैं ना कि प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। और यकीन मानिए आप पिछले 10 साल के क्वेश्चन पेपर एक बार खुद से सॉल्व करना शुरू कर दीजिए, आपका नंबर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आ जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को हम फिलहाल इतना ही रखेंगे, इस वीडियो को ख़त्म करेंगे। ये बस छोटी सी सूचना थी कि मैं ऐसी सीरीज़ शुरू करने जा रहा हूँ, लेकिन यार इस सीरीज़ में ना मुझे आपका सहयोग चाहिए, मुझे आपका सहयोग चाहिए कि आप कितना पार्टिसिपेट करते हैं, कैसे देखते हैं इस सीरीज़ को। तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को देखिएगा जो मैंने लास्ट ईयर के 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने जा रहे हैं, और डिस्कशन से अगर कुछ चीज़ें गलत लगे, मेरा तर्क सही ना लगे, तो आप मुझे कमेंट में वहाँ पर सुझाव भी दे सकते हैं, ठीक है। तो चले अगले वीडियो में चलते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, कमेंट के फर्स्ट बॉक्स में भी लिंक रहेगा, और कुछ इस प्रकार से हम सीटेट की तैयारी करेंगे। ओके दोस्तों, तो आप भी तैयार हो जाइए सीटेट की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। चैनल से जुड़ जाइए, वीडियो को लाइक करिए, और अगर आपके कोई क्लासमेट, कोई दोस्त अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़ा है तो उसका कान पकड़ के लेके आइए और पूछिए कि अभी तक क्या कर रहे थे। चलिए उनसे भी कहिए ज्वाइन करने के लिए, अच्छे से झगड़ा मत करिएगा, वैसे दोस्त हैं तो कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम सीटेट के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने जा रहे हैं। बेस्ट ऑफ लक आपको भी और मुझे भी, और हम एक साथ प्रिपेयर करेंगे क्योंकि इस बार का पेपर सीटेट में हमें बहुत अच्छा नंबर और बहुत अच्छा रैंक लाना है। ओके, सो बहुत बहुत शुक्रिया, मेरी तरफ से बहुत शुभकामनाएं आपको। आप अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए और साथ में दूसरों को भी हेल्प करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।